अब इवनिंग दोस्तों तो अब लोग में और आज मैं जा रहा हूं भुपाल से थोड़ा सा और आगे जा रहा हूं कहां भुपाल पहुंच के बताऊंगा ठीक है अब ही मैं जा रहा हूं प्लेटफॉर्म पे मैं हूँ इस वक्त रेल्वे ब्रेच पे दो ट्रेनर जो भी पहले आती है उस कोपल पकड़ते हैं अब बहुत दिनों के बाद ट्रेवलिंग लिए जा रहा हूं सास सी फूल जाती है पूंस्ते प्लेटफॉम पे आज तो देखो पूरा ब्रेच खाली है कोई भी नहीं है पूरे ब्रेच पे एक नमबर मौसमो रखा है अब नि और यह दोस्तों फाइनली हम लोग अपने विरांगा लक्ष्मी भाई छांसी को स्किप करते हुए है अब हम लेंगे सफर के मज़ेग आत दोस्तों अभी का सीन ऐसा है कि हम लोग आ चुके बोपार जंक्शन पे और अभी जा रहा है नस भाई से मिलने के लिए अब जा रहा हूं भार की तरफ एक लिए अब इसमें बजा दिये था गया नहीं को इसका प्रटेक्शन भी लगाया देख लगाया उसको सेफ करने के लिए और इसको का पाक करने है और बाई साब गंदा गए तो हमको हम गूमने के लिए अनजाई के साथ बोपाल के रात में पारावजे हम लोग मस्ती मार रहा है और बहुत पढ़िया सेक्सी मौसम हो रहा है और याए चाय पीन चाय हमक है और जैघ आगई अमारी प्यारी प्यारी इनानी चाय आय है अब इसको पी हम यह जानते हैं और यह पाकशन अनुद्वाई में यह और आम लोगों का स्टेशन और जैई एत्यम के चोरिक तायारी चलीग चलीए कि अब आज़ गंटे के सफर के बाद बोपाल से अब हम पहुंच गए नाकपूर जंग संग नाकपूर जंग्शन और नाकपूर जंग्शन और नाकपूर जंग्शन देखो एक साइड कितना बरा हुआ था और एक साइड कितना काली है अब तोड़ा से यार क्या मुहाद मुहाद दोईगे फ्रेश होंगे उसके बाद अपन लेकले हैं कुछ नाकप्स नाकपूर ने के लिए पर यहां से जाएंगे होटल में चेकिन करने के या फूर इसी दिर मिलते हैं